देश में भी लव जिहाद को लेकर कानून बनने जा रहा है। अब मध्य प्रदेश ऐसा पहला राज्य होगा जहां पर गो कैबिनेट यानी गायों की सुरक्षा के लिए, उनके हितों के संरक्षण के लिए अलग से कैबिनेट बनाई जाएगी। ये अचानक से क्या हो गया शिवराज सिंह चौहान को, उनकी सरकार को, ये आप सबके मन में सवाल आ रहा होगा। नमस्कार, मैं हूं चंद्रभान सिंह भदौरिया और आप देख रहे हैं C B Live. तो जिक्र शिवराज सिंह चौहान के अचानक से हिंदुत्ववादी और राष्ट्रवादी हो जाने की, आपने देखा होगा शिवराज सिंह चौहान एक ऐसे नेता के रूप में अपनी छवि को उन्होंने गढ़ा था जिसमें अटल बिहारी वाजपेयी की छवि नजर आती थी। वो हर ईद पर चले जाते थे, अल्पसंख्यक लोगों को बधाइयाँ देते थे, टोपी पहन लिया करते थे, उनके बीच में वक्त बिताया करते थे। भोपाल में जब इज्तिमा होता था तो उसकी तैयारियों को देखने के लिए वहाँ पर मैदान में पहुँच जाया करते थे, अधिकारियों को कसते थे, इंतज़ामों में कमी न रह पाए। लेकिन अब शिवराज सिंह चौहान लव जिहाद के खिलाफ कानून बना रहे हैं। ये कानून बनाने का सबसे पहला फैसला योगी सरकार ने लिया था और जब तक योगी सरकार एग्जीक्यूट करती उसके पहले मध्य प्रदेश की शिवराज सरकार ने भी इसका ऐलान कर दिया। और गायों को लेकर संघ परिवार, बीजेपी, RSS, हिंदूवादी संगठन काफ़ी मुखर रहे हैं कि गौ संरक्षण होना चाहिए, गाय हमारी माता है, भारतीय संस्कृति में पूज्य है। लेकिन सरकार, शिवराज सिंह सरकार पहले इसको लेकर गंभीर नहीं थी। गोवंशी पशुओं को लेकर परिवहन करने वाले वाहनों को राजसात करने के नियम की फाइल कई सालों से धूल खा रही थी, लेकिन अचानक से शिवराज सिंह चौहान साहब का गो प्रेम जाग गया और उन्होंने गो कैबिनेट बनाने की घोषणा की। निजी तौर पर इन दोनों फैसलों का स्वागत है, लेकिन आज के इस वीडियो में मसला ये है कि अचानक शिवराज सिंह चौहान ने ये सब फैसले क्यों किए, ये मैं आपको विश्लेषण में बताऊंगा। ये मेरा विश्लेषण है, कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय जरूर दीजिएगा। हो सकता है आप मुझसे सहमत ना हो, आप अपनी राय रखिए, असहमत होने का आपका अधिकार है। निजी तौर पर मुझे ऐसा लगता है कि बीजेपी में शिखर पर जाने का रास्ता राष्ट्रवाद और हिंदुत्ववाद से होकर जाता है। आपको याद होगा कि प्रधानमंत्री बनने के पहले राइटर को एक इंटरव्यू दिया था नरेंद्र मोदी ने, और उसमें उन्होंने कहा था, खुल के स्वीकार किया था कि मैं हिंदू राष्ट्रवादी हूँ। तो ये जो प्रधानमंत्री मोदी का बयान था, इस बयान से के बाद उस बयान को काफ़ी सियासत काफ़ी हुई थी, उस पर कई लोगों ने इसे भारत की जो व्यवस्था है, सभी को लेकर चलने की जो भावना है, उसके विरुद्ध माना था। लेकिन मोदी अपने फैसले पर अड़िग थे। उनका कहना था कि हिंदुत्ववादी होना, राष्ट्रवादी होना गलत नहीं है। मोदी शिखर पे पहुंचे और आज बीजेपी को भी उन्होंने शिखर पे पहुंचा दिया है। सवाल ये उठता है कि मोदी 2024 में मान लीजिए लोकसभा चुनाव में फिर से रिपीट होते हैं तो मोदी 2029 तक देश की कमान संभाल सकते हैं, गद्दी संभाल सकते हैं। मोदी के बाद कौन, सवाल ये खड़ा होगा। और आप जानते हैं कि बीजेपी में संघ परिवार के आशीर्वाद के बगैर आप सियासत में शिखर पर नहीं पहुंच सकते। तो अमित शाह, मोदी के बाद एक नाम आता है अमित शाह का, और दूसरा नाम आता है जो संघ को काफ़ी पसंद है, योगी आदित्यनाथ का। Yogi Adityanath first time CM हैं और चार साल की अपनी तीन साढ़े तीन साल की यूपी की सियासत में मुख्यमंत्री के रूप में उन्होंने अपनी एक छवि गढ़ी है और ये छवि RSS को बेहद पसंद आ रही है। तो योगी के मुकाबले पिछड़ते देख देख रहे थे खुद को शिवराज सिंह चौहान, और अब उनको लगता है कि अब उनको भी उसी ट्रैक पर चलने की ज़रूरत है जो ट्रैक RSS को पसंद आए। इसलिए उन्होंने दो कदम आगे बढ़ाते हुए योगी सरकार की तरह ही लव जिहाद पर कानून बनाने का ऐलान कर दिया और उससे भी आगे बढ़ते हुए गो कैबिनेट का गठन कर दिया। गो कैबिनेट के गठन से निश्चित तौर पर मध्य प्रदेश में गायों को सुरक्षा मिलेगी, उनको उनकी रक्षा होगी, उनके रखरखाव के को लेकर एक अलग से सरकारी बजट भी होगा और गोवंशी पशुओं को इससे काफ़ी फ़ायदा भी होगा, गौ माता सुरक्षित होगी। लेकिन इसके राजनीतिक मायने क्या हैं वो आप समझ जाइए। मुझे लगता है कि संघ को खुश करना भी इसके पीछे एक वजह है और कामयाब रहे हैं शिवराज सिंह चौहान। अब सवाल ये होता है कि लव जिहाद पे कानून बना देने और उसके बाद गो कैबिनेट का गठन करने के बाद आने वाली ईद में क्या शिवराज पुराने वाले शिवराज सिंह चौहान नज़र आएंगे? क्या वो फिर से जाकर ईद की बधाई देंगे, सिर पर टोपी पहने नज़र आएंगे जैसा कि वो नज़र आते रहे हैं? और अगर वो फिर से ऐसा करेंगे तो क्या जो ये फैसले हैं उनके लव जिहाद से लेकर गो संरक्षण को लेकर, जिस जिसके चलते उनको उम्मीद है कि संघ उनको काफ़ी पसंद करेगा, तो क्या संघ को वो फिर से रास आएंगे? ये कई सवाल हैं जिनके उत्तर आगामी त्योहारों में ही हमको मिलेंगे। तो इंतज़ार कीजिए। और ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबा दें।